तो दोस्तों स्वागत है आपका आज की नई वीडियो के अंदर। और आज इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ बॉडी बिल्डिंग से जुड़ी बहुत ही तगड़ी अपडेट्स के बारे में। तो भाई बहुत ही स्पाइसी और धमाकेदार कंटेंट आप लोग के लिए मैं लेकर आ चुका हूँ, तो फिर देर किस बात का, हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। ऑलराइट, सो हेलो इनसाइडर्स, मेरा नाम है असीम और आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider. तो भाई शुरुआत करते हैं हम लोग अपनी इस वीडियो की सबसे पहली अपडेट के बारे में। और सबसे पहली अपडेट आती है mr India 2024 की डेट्स। तो भाई मैं आपको डेट बताना चाहता हूँ कि हमारा जो मिस्टर इंडिया होने वाला है ibbf का, जो कि आप लोग ऑफिशियल मिस्टर इंडिया भी कह सकते हो, भाई ये वाला कंपटीशन होने वाला है 16 से लेकर 17 मार्च 2024 लुधियाना पंजाब में। और पिछली बार भी I believe Ludhiana Punjab में ही हुआ था, या फिर पंजाब वाली साइड पर ही हुआ था। और इस साल का मिस्टर इंडिया भी वहीं पर ही होने वाला है, लुधियाना पंजाब में। और मुझे याद है कि मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियोस के अंदर बताया था, जो कि हमारा जूनियर मिस्टर इंडिया होता है वो होगा हमारा 23 से लेकर 25 फरवरी को चेन्नई तमिलनाडु में। लेकिन जो हमारा मेन मिस्टर इंडिया होने वाला है, जहां पर सारे सीनियर खिलाड़ी वगैरह कम्पीट करते हैं, वो होगा हमारा 16 से लेकर 17 मार्च 2024 लुधियाना पंजाब में। नेक्स्ट दोस्तों मैं बात करना चाहता हूँ अपडेट के बारे में, जो कि मिस्टर इंडिया से ही जुड़ी हुई है, जो कि आती है दोस्तों ram niwas malik जी की तरफ से, जो कि हमारे करंट मिस्टर इंडिया चैंपियन है। ये लास्ट टाइम के विनर थे, ओवरऑल टाइटल के विनर, और इन्होंने हराया था नन अदर देन अनुज तालियन को, जो कि खुद एक बहुत ही बड़े मास मॉन्स्टर है। और भाई इन्होंने मतलब एक बहुत ही तगड़ा मैच इन दोनों के बीच में हम लोगों को देखने को मिला था लास्ट टाइम, जो कि लास्ट टाइम का मिस्टर इंडिया हुआ था। और इस टाइम पे दोस्तों हम लोगों को जो है ram niwas malik अपने इंस्टाग्राम पे अपनी करंट फिजिक अपडेट दिखाते हैं। एंड you can see कि इनकी फिजिक जो है इस टाइम पे कैसी नजर आ रही है। और मुझे भाई डाउट हो रहा है कि जो मार्च के अंदर मिस्टर इंडिया होने वाला है उसके अंदर ये कम्पीट कर सकते हैं और अपना टाइटल डिफेंड करने के लिए ये स्टेज पर उतर सकते हैं। और अगर ये बहुत ही जल्द चढ़ते हैं ये स्टेज पर कम्पीट करने के लिए, तो फिर किस लेवल के ये चेंजेस लेकर आएंगे, because एक साल के बाद ये कम्पीट करने वाले हैं। और एक साल बहुत कम टाइम नहीं होता है, एक अच्छा खासा टाइम होता है बॉडी बिल्डर के लिए, एक अच्छा ऑफ सीजन करने के लिए और अच्छे चेंजेस लाने के लिए। बाकी भाई मैं तो पर्सनली काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ ram niwas malik जी के लिए कि ये कैसा कम्पीट करेंगे, अगर ये कम्पीट करते हैं मिस्टर इंडिया या फिर किसी भी दूसरे कॉम्पिटिशन में, बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन में। इसी के साथ बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग अपनी अगली अपडेट के ऊपर। और अगली अपडेट दोस्तों मैं लेकर आ चुका हूँ एक सैड न्यूज़। और वो सैड न्यूज़ ये है, या फिर बुरी खबर वो ये है कि ibbf जो कि एक इंडियन बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन है, उसके प्रेसिडेंट या फिर साउथ एशिया के प्रेसिडेंट मिस्टर प्रशांत आप्टे अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। और ibbf के पेज पर भी ये वाली जो है चीज़ मतलब हमको इन्फॉर्म करने के लिए पोस्ट डाली जाती है, और वहाँ पर ये वाली चीज़ उनके बारे में लिखी जाती है कि we are very sad to inform you that our beloved South Asia president mister Prashant Apte has left us today, may God rest his soul and bless his family to endure this pain. तो उनके बारे में और उनकी फैमिली को दोस्तों मैं यही उम्मीद करता हूँ, उनको कंडोलेंसेज मैं देता हूँ उनकी फैमिली को, और उम्मीद करता हूँ भाई कि ये बुरा टाइम झेलने के लिए उनकी फैमिली को एक ताकत मिले। बाकी दोस्तों ये थी कुछ अपडेट और rest in peace to mister Prashant Apte. बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग अपनी अगली स्टोरी की तरफ और अगली स्टोरी आती है दोस्तों सागर कातुर्दे की तरफ से, जो कि एक बहुत ही जाने माने इंडियन बॉडी बिल्डर हैं। और अभी इनकी तरफ से दोस्तों अपडेट ये आती है कि इन्होंने कोई कॉम्पिटिशन, कोई बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन अभी जीता है और उसके ओवरऑल ये विनर बने हैं। भाई मैं सही बताऊं तो मुझे कोई जानकारी नहीं है इस बारे में और मुझे नहीं पता कि इन्होंने कौन सा कॉम्पिटिशन खेला था, बट अभी इनकी इंस्टाग्राम पे वाली फोटोज़ देखी जाती हैं जहाँ पर इनको देखा जाता है इनकी ट्रॉफी के साथ और जीत के साथ। तो मैं इनको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, अगर ये जीते हैं तो भाई इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं टू सागर कातुर्दे। और भाई अभी कुछ ज़्यादा कुछ कहने के लिए है नहीं, बिकॉज पता नहीं इन्होंने कौन सा कॉम्पिटिशन खेला था। और इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग अपनी अगली अपडेट के ऊपर और अगली अपडेट हमारी एक गुड न्यूज़ आ रही है और वो गुड न्यूज़ ये है दोस्तों कि एक इंस्टाग्राम पेज है जिसका नाम है who is the best body builder. मतलब एक पेज है इंस्टाग्राम पे जो कि बॉडी बिल्डिंग से जुड़ी हुई अपडेट्स देते हैं और बहुत ही एक जाना माना पेज है इंस्टाग्राम पे जो कि वैसे तो इंटरनेशनल अपडेट्स वगैरह देते हैं बॉडी बिल्डर्स के, लेकिन बहुत ही अच्छा पेज है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। उन्होंने दोस्तों भी रिसेंटली जो है sunit jadhav को फीचर करा अपने पेज पर और वहां पर उनको लिखा गया है कि the best body builder from India Sunit Jadhav. और भाई एक बहुत ही प्राउड फीलिंग है कि sunit jadhav को as a best body builder माना गया। मतलब बाहर के जो मतलब पेजेस वगैरह हैं वो मानते हैं कि भाई Sunit Jadhav is the best body builder from India. और वहां पे उनके बारे में ये लिखा गया कि from India one of the most exotic physiques in body building the great Sunit Jadhav. और भाई वैसे तो बहुत सारे इंडियन बॉडी बिल्डर्स हो चुके हैं जो कि IFBB pros बन रहे हैं और अपना नाम वगैरह बना रहे हैं बाहर के कॉम्पिटिशन्स खेल के, लेकिन अभी भी दोस्तों sunit jadhav को ही जो है रिकग्नाइज करा जाता है। इंडिया से अगर मैं बात करूं तो जो फेस है ना इंडियन बॉडी बिल्डिंग की, वो अभी भी जो है sunit jadhav को माना जाता है, बाहर उनको रिकग्नाइज करा जाता है। तो भाई ये देखकर मुझे अच्छा भी लग रहा है। लेकिन मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि अब जैसे बहुत सारे इंडियन बॉडी बिल्डर्स हो चुके हैं और पहले भी हमारे जितने भी इंडियन बॉडी बिल्डर्स कम्पीट करा करते थे, उन सबको अगर मिलाकर बात करी जाए, मतलब सब लोगों को मैं काउंट करना चाहता हूँ भाई कि आप लोगों के हिसाब से the best Indian body builder कौन है। आप लोग उस जो उन बॉडी बिल्डर का नाम है आप लोग कमेंट करके बता सकते हो और साथ ही में ये भी कमेंट कर सकते हो कि अब आपको क्यों बेस्ट लगते हैं आप लोगों के हिसाब से। और मैं sunit jadhav भाई से कुछ भी नहीं ले रहा हूँ, मुझे लगता है कि वो हंड्रेड परसेंट डिजर्व करते हैं जो भी उनको रिकग्नाइजेशन मिल रही है उनकी हार्डवर्क की वजह से। और बाकी उम्मीद करता हूँ कि वो ओलंपिया लेवल पे बहुत ही जल्द हम लोगों को नजर आएंगे और जितने भी हमारे इंडियन बॉडी बिल्डर्स कम्पीट कर रहे हैं। तो भाई ये थी कुछ अपडेट, अच्छी अपडेट है तो मैंने आप लोगों को बता दी है। बाकी दोस्तों बढ़ते हैं हम लोग अपनी अगली अपडेट के ऊपर और अगली अपडेट आती है indian rock की तरफ से। और indian rock दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि इन्होंने अपना जो लास्ट जो शो खेला था वो था भारत pro show, जहाँ पर कि शॉकिंगली उनकी इतनी बढ़िया प्लेसिंग नहीं आई थी उनके हिसाब से और क्लासिक फिजिक में इन्होंने कम्पीट करा था। और अभी दोस्तों उनकी तरफ से उनकी करंट फिजिक अपडेट हम लोगों को देखने को मिल जाती है और इन फोटोज के अंदर भी देखा जा सकता है कि उनकी करंट फिजिक अपडेट इस टाइम पे कैसी नजर आ रही है। और इस अपडेट का भी वो कैप्शन लिखकर बोलते हैं कि गेनिंग मोड ऑन 112 केजी, यानी कि वो 112 किलो के हैं इस वक्त पे। और इन फोटोज के अंदर दोस्तों देखा जा सकता है कि उनकी बल्किंग कैसी चल रही है, गेनिंग और ऑफ सीजन उनका किस लेवल पे उनका चल रहा है, क्योंकि गेनिंग के टाइम मतलब ऑफ सीजन के अंदर ही जो है बॉडी बिल्डर अपना साइज वगैरह गेन करता है। एंड इस बारी भाई मुझे लगता है कि वो अपना साइज पर जो है ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। पिछली बारी या जितने भी वो कॉम्पिटिशन्स के अंदर खेलते हुए आ रहे हैं एज एन I F B B pros के अंदर वो ज़्यादा कंडीशनड होकर आते हैं, बहुत ही तगड़ी कंडीशन वो लेकर आते हैं हमेशा से ही। बट इस बारी साइज के साथ कंडीशन देखना भाई उनके अंदर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। और, और indian rock भाई बहुत ही भोकाल वाला अपना वर्जन लेकर आ सकते हैं और मतलब बहुत ही तगड़े वाला वर्जन वो लेकर आ सकते हैं अगर साइज के साथ कंडीशन अगर वो स्टेज पर लेकर आ जाते हैं तो। स्पेशली मैं indian rock के जो थाई है ना, जो क्वाड है, वहाँ पर मैं साइज देखना चाहता हूँ, जो उनकी आउटर क्वाड आती है या फिर जो उनकी इनर थाई होगी, वहाँ पर भाई अगर वो साइज लेकर आ जाते हैं देन डेफिनेटली एक बहुत ही जो है तगड़ा चैलेंज देंगे ही देंगे ये बाहर के बॉडी बिल्डर्स और जो हमारे इंडियन बॉडी बिल्डर्स होंगे, और उनका चांस जो है ओलंपिया क्रैक करने का वो चीज़ हो जाएगी। बाकी कुलदीप सिंह यादव जो कि इनके कोच हैं, अब indian rock और कुलदीप सिंह यादव की टीम जो है किस लेवल का जो है चेंजेस लेकर आते हैं और मतलब क्या बवाल मचाते हैं स्टेज के ऊपर, ये तो भाई देखना पड़ेगा। और उम्मीद करता हूँ कि चेंजेस इस बारी आएंगे और देखते हैं भाई क्या होता है। और अपडेट्स के लिए बने रहिए, जो भी अपडेट आती है indian rock की तरफ से। इसी साथ बढ़ते हैं दोस्तों हम अपनी अगली स्टोरी की तरफ। और अगली स्टोरी आती है दोस्तों एक डिफरेंट टाइप की अपडेट है। इसमें दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ जो कि Bilal Ali की तरफ से अपडेट आ रही है। आप लोगों ने दोस्तों इनको जो है श्रेडेड देखा होगा, एकदम जो स्किन टाइट कंडीशनिंग होती है वो वाली अपडेट इनकी देखी होगी। आपने इनको बल्कि भी देखा होगा, लेकिन कभी आप लोगों ने Bilal Ali को स्किनी देखा है? यानी कि जब वो अपना ऑफ साइकिल मोड पर होते हैं। तो भाई Bilal Ali ने अपनी रिसेंटली अपनी स्टोरी पर जो है, मतलब तो एक हफ्ता हो चुका है इस बात को, लेकिन अभी रिसेंटली आप लोग कह सकते हो भाई उनकी करंट फिजिक अपडेट या फिर टी शर्ट के अंदर जो है उनकी अपडेट हम लोगों को देखने को मिलती है। और यहाँ पर जो है उनका साइज जो है पहले से कम नजर आ रहा है, एंड अंडरस्टैंडेबली सो, बिकॉज अभी काफ़ी ज़्यादा जो है अपनी बॉडी को ये रेस्ट भी देना चाहते होंगे। इन्होंने बहुत सारे शोज़ कंप्लीट करे थे पिछले साल, मतलब दो तीन शोज उन्होंने कंप्लीट करे थे। अभी अपनी बॉडी को जो है रेस्ट दे रहे हैं और ये कैप्शन भी लिखते हैं अपनी इस फोटो का कि feeling so skinny, been off for two months, no training और diet, eating two three meals a day. बाकी दोस्तों ये है इनकी कुछ करंट टी शर्ट के अंदर अपडेट। और डेफिनेटली Bilal Ali का जो है साइज पहले से काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है, अभी इनका जो है ऑफ साइकिल मोड इनका चल रहा है। और यही होता है दोस्तों, बॉडी बिल्डर का हमेशा से जो है वो सेम लुक नहीं रहता, वो सेम लुक नहीं मेंटेन करके रख सकते हैं। जो श्रेडेड बॉडीज आप लोग देखते हो इंस्टाग्राम पे भाई, वो body builders 365 days a year नहीं मेंटेन करके रखते हैं, उनको भी ऑफ जाना पड़ता है। जितने भी हार्श पीडीज ये लोग लेते हैं और स्टेरॉइड्स वगैरह लेते हैं अपनी प्रेप में, जितने भी इन्होंने सॉल्ट वगैरह का इस्तेमाल करा होता है। बाकी भाई जितना ही बड़ा बॉडी बिल्डर हो वो भी रेस्ट लेता है और ऑफ साइकिल जाता है। बाकी ये थी भाई कुछ रियलिटी अपडेट। और कैसे लग रहा है आप लोगों को अली? और देखते हैं भाई इनका अगला जाके अगला इनका क्या प्लान होता है कंप्लीट करने का, जो भी होता है भाई चैनल पे तो अपडेट आई जाएगी। और अगली अपडेट के ऊपर हम लोग बढ़ते हैं भाई। अगली अपडेट के अंदर मैं बात करना चाहूँगा raja ajith के बारे में भाई, और काफ़ी अरसे के बाद इनकी तरफ से भी अपडेट आई है। और अपने इंस्टाग्राम पे raja ajith अपनी बैक की अपडेट्स बहुत ज़्यादा दे रहे हैं, अपनी बैक की प्रोग्रेस जो है इनकी उसकी अपडेट्स आजकल ये काफ़ी ज़्यादा दे रहे हैं। और राजा के बारे में बात करूँ तो इनको छः महीने हो चुके हैं इनको लास्ट कंप्लीट करे हुए। इन्होंने लास्ट कंप्लीट करा था ताइवान pro show में, उससे पहले उन्होंने दिल्ली के शेरू क्लासिक में कंप्लीट करा था, वहाँ पर इनकी इतनी अच्छी प्लेसिंग नहीं आई थी। और ताइवान में भी इनका जो है ठीक ठाक इनकी परफॉर्मेंस आई थी भाई। तो उसके बाद raja ajith ने बोला था कि एक डेढ़ साल का ये ऑफ सीजन लेंगे और उसके बाद ही चढ़ेंगे स्टेज पर ही कम्पीट करने के लिए। और भी आप लोग देख सकते हो कि करंट प्रोग्रेस जो है इनकी, करंट प्रोग्रेस जो है इनका मतलब फोकस ये कर रहे हैं अपनी प्रोग्रेस के ऊपर।
और इस साल या इस साल के एंड के अंदर आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हो सकता है कि raja ajith कम्पीट कर सकते हैं, और अगर करते हैं भाई इस साल तो, तो वेल एंड गुड है, वरना अगले साल भी ये आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कम्पीट करने का इनका प्लान, जो कि हो सकता है कि 2025 में भी ये कम्पीट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों raja ajith से भाई बहुत ही हमेशा से यार एक एक्सपेक्टेशन रहती है, क्योंकि राजा का जो स्ट्रक्चर है मेंस फिजिक के हिसाब से भाई अच्छा है, काफ़ी एक पोटेंशियल है इनके अंदर, और साइज अगर ये लेकर आ जाते हैं स्टेज के ऊपर then it will be he will be huge threat. और देखते हैं भाई raja ajith का क्या प्लान होने वाला है। बाकी उम्मीद करता हूँ बेस्ट विशेज इनके साथ हैं। 2024 के एंड में या फिर 25 में हो सकता है भाई कंप्लीट करेंगे। बाकी आप लोग बताओ यार, आप लोगों को इनकी फिजिक देखकर क्या लगता है कि मेंस फिजिक के हिसाब से raja ajith को कितना टाइम और लगेगा अच्छी प्लेसिंग सिक्योर करने की एक pro show में। बाकी दोस्तों ये थी कुछ इनकी तरफ से अपडेट। नेक्स्ट दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा हमारी बाहर की इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर्स के बारे में बात करते हैं। और भाई जो हमारा अगला मेजर शो होने वाला है वो है arnold classic, जो कि होगा मार्च में। तो भाई उसी से जुड़ी हुई मैं एथलीट्स की अपडेट लेकर आ चुका हूँ। सबसे पहले भाई हम लोग बात करेंगे मार्सेलो डी एंजलिस यानी कि Horse MD के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और भाई रिसेंटली अपने इंस्टाग्राम पे एक धमाका ये जो है फोड़ देते हैं और अपनी करंट फिजिक अपडेट हमारे साथ शेयर कर देते हैं। एंड अगर आप लोगों को नहीं मालूम है भाई तो Horse MD यानी कि मार्सेलो ने रिसेंटली जो है क्लासिक से अपना ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर स्विच करा था एंड अपना जो है प्रो डेब्यू करा था ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर, पिछले साल ही करा था और अच्छी प्लेसिंग ये लेकर आए थे। लेकिन भाई अभी इनकी करंट फिजिक अपडेट के अंदर ये जो है मैं आपको उसकी तरफ गौर फरमाना चाहता हूँ, जहां पर कि ये लिखकर बता दें कि 124 यानी कि 124 किलो के इस वक्त पे ये, और arnold classic की अपडेट है भाई ये। And I have to say guys, मतलब स्ट्रक्चर देखो यार, मतलब क्लासिक वाला बॉडी बिल्डर जब ओपन बॉडी बिल्डिंग में आता है तो वही जो एस्थेटिक लाइंस थी वो इन्होंने मेंटेन करके रखी हुई है और उसके ऊपर जो साइज है Horse MD का वो देखा जा सकता है। स्पेशली इनके क्वाड्स पे जो भाई जो नज़र जा रही है, मतलब एकदम क्या बोलूँ यार इनकी क्वाड्स के बारे में, एकदम बड़े और एकदम डेंस जो इनकी क्वाड्स है वो देखे जा सकते हैं, एकदम जो स्वीप आ रही है इनकी क्वाड्स के ऊपर, और साथ ही में इनकी काफ्स बहुत ही इंप्रेसिव इनकी जो है क्वाड्स। कहना पड़ेगा भाई लोअर बॉडी के हिसाब से तो Horse MD बहुत ही तगड़े नजर आ रहे हैं। और वहीं पर अगर Horse MD के अपर बॉडी के बारे में बात करी जाए तो वहां पर इनकी बढ़िया लाइंस जो है वो देखी जा सकती हैं, जो इनकी स्मॉल वेस्ट और साथ में विथ जो इनकी साथ में मतलब जो फुल प्रपोर्शंस है Horse MD के मुझे बहुत ही अच्छे नजर आ रहे हैं। और बहुत से लोग इनको क्रिटिसाइज कर रहे थे कि Horse MD का जो वेस्ट है पहले से बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, बाहर आ चुका है इनका जो मिड सेक्शन है, मतलब विथ के अंदर जो है चौड़ा हो चुका है। लेकिन यहाँ पे भाई मुझे तो भाई बहुत ही बढ़िया लग रहा है, एकदम स्मॉल वेस्ट इनकी नजर आ रही है। और ऐसा इसलिए भी हो सकता है because इनके जो क्वाड्स हैं वो साइज के अंदर बहुत ही ज़्यादा ह्यूज है, इस वजह से भी जो है इनकी अपर बॉडी और इनकी जो वेस्ट है छोटी नजर आ रही है। और बाकी देखते हैं भाई कि Horse MD क्या चैलेंज करते हैं जो बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स होंगे फर्स्ट कॉल आउट के अंदर, और एंड्रू जैक जैसे बॉडी बिल्डर्स को ये कैसा चैलेंज देते हैं जो कि खुद एक बहुत ही एस्थेटिक बॉडी बिल्डर माने जाते हैं। बाकी देखते हैं भाई क्या होता है arnold classic के अंदर। अपडेट्स के लिए भाई बने रहिए, आप लोग अपनी प्रिडिक्शन वगैरह जो है कमेंट करके बता सकते हो। मार्सिलो डी एंजलिस Horse MD क्या करते हैं उसके लिए भाई बने रहिए। नेक्स्ट दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा hadi choopan के बारे में। और hadi choopan के दोस्तों अभी मैंने आप लोगों को अपनी लास्ट वीडियो के अंदर भी अपडेट दी थी, इस वीडियो के अंदर भी देना चाहूँगा कि भाई उनकी करंट फिजिक अपडेट आई है और करंट फिजिक अपडेट के अंदर आप लोग हादी को देख सकते हो कि उनकी लेवल ऑफ कंडीशनिंग का लेवल क्या है, मतलब उनकी कंडीशनिंग किस लेवल पर है। और बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि arnold classic के अंदर hadi choopan तो आराम से जीत जाएंगे या फिर इनके लिए काफ़ी ईजी होगा जीतना, लेकिन भाई वो लोग भूल रहे हैं कि बहुत सारे लोग हैं लाइनअप के अंदर जो कि चैलेंज तो डेफिनेटली करेंगे ही हादी को। लेकिन हादी दोस्तों उनका जो रेज्यूमे है ना हादी का, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। सबसे पहली बात तो भाई वो मिस्टर ओलंपिया चैंपियन है, फॉर्मर मिस्टर ओलंपिया चैंपियन, और वो भाई पहली बार arnold classic के अंदर कम्पीट करने वाले हैं। तो एक हाइप सी बनी हुई है कि hadi choopan क्या करेंगे arnold classic के अंदर, कैसा परफॉर्म करेंगे वो arnold classic के अंदर, क्या वो samson dauda और जितने भी बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स हैं उनको हरा सकते हैं फिर नहीं हरा सकते हैं। मतलब हराया तो उन्होंने पहले भी हुआ है samson dauda और बाकी बॉडी बिल्डर्स को, लेकिन क्या वो कॉन्फिडेंस लेकर आ सकते हैं, वो फेथ लेकर आ सकते हैं लोगों के अंदर कि भाई मैं ओलंपिया चैंपियन हूँ और मैं डोमिनेट कर सकता हूँ इस वाले शो के अंदर और मेरे आसपास भी कोई नहीं आता है। बाकी दोस्तों arnold classic के बारे में बात हो रही है और हम लोग samson dauda के बारे में ना बात करें, ऐसा कैसे हो सकता है, because samson dauda भी भाई कम्पीट कर रहे हैं इस वाले शो के अंदर और samson dauda अपनी ये वाली अपडेट हमारे साथ शेयर करते हैं। एंड यू कैन सी भाई कि वो क्यों इतने ज़्यादा जो है डेंजरस बॉडी बिल्डर माने जाते हैं बहुत सारे लोगों की तरफ से। भाई लुक एट द स्ट्रक्चर, जो स्ट्रक्चर इनका बहुत ही ज़्यादा खतरनाक नजर आ रहा है। इस वाली अपडेट के अंदर भी भाई आप लोग देख सकते हो जो उनका फ्रंट डबल बाइसेप है, फ्रंट से भाई सैमसन की बॉडी जो है बहुत ही डोमिनेटिंग लगती है स्टेज के ऊपर। हालांकि मैं रेयर के बारे में इतना नहीं कह सकता जो पीछे वाली साइड से, क्योंकि हैमस्ट्रिंग और ग्लूट का जो है इनके साथ इशू रहता है कंडीशनिंग का, लेकिन फ्रंट से भाई काफ़ी ज़्यादा एक कंप्लीट और एक एस्थेटिक बॉडी बिल्डर ये नजर आते हैं with definitely size and conditioning as well. और सैमसन भाई उनका चैलेंज वेट कर रहा है hadi choopan, और क्या samson dauda पहली बार हरा पाएंगे hadi choopan को इतने बड़े स्टेज के ऊपर? और अगर वो कर देते हैं, अगर सैमसन हादी को हरा देते हैं, then it will be a huge thing, एक बड़ी बात हो जाएगी बॉडी बिल्डिंग की हमारी दुनिया में और एक बवाल सा मच जाएगा। बाकी भाई samson dauda को अभी रिसेंटली एक हैमस्ट्रिंग की इंजरी हो गई थी, जो कि मैंने आप लोगों को अपनी लास्ट वीडियो के अंदर बताया था। उम्मीद करता हूँ कि वो वाली चीज़ इनको ज़्यादा बॉदर नहीं करेगी इनकी प्रेप के अंदर और ज़्यादा सारा कुछ जो है स्मूथली वगैरह चल जाएगा। और बाकी सैमसन की अपडेट्स के लिए भाई बने रहिए, क्योंकि ये तो मतलब तगड़ी अपडेट्स ये देते ही रहते हैं। नेक्स्ट दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा निक वॉकर के बारे में, और निक की भी तरफ से भाई एक अपडेट आती है। निक वॉकर दोस्तों अपनी करंट फिजिक अपडेट दिखाते हैं एंड वो तो वैसे भी दिखाते ही हैं, लेकिन इस वाली अपडेट के अंदर दोस्तों डिफरेंट क्या है, निक वॉकर अपना फ्रंट लैट स्प्रेड वाला पोस्ट करते हैं, जो कि एक बहुत ही रेयर चीज़ है भाई। बहुत ही रेयर होता है कि निक वॉकर अपनी अपडेट्स के अंदर जो है फ्रंट लैट स्प्रेड अपना करके दिखाएं, क्योंकि वो खुद भी मानते हैं कि उनका ये ज़्यादा इंप्रेसिव पोज नहीं उनको लगता, और वो इस बारे में लिखकर भी बताते हैं अपने इंस्टाग्राम की पोस्ट में। और वो ये लिखते हैं कि the only shot I personally believe that has held me back, the only shot I always got beaten in, the only shot I care about making it better, making better. तो भाई ये वाला शॉट जो है निक वॉकर जो है अपना इस वाले पोस्ट को जो है इंप्रूव करना चाहते हैं, बिकॉज निक वॉकर को लगता है कि ये वाले पोस्ट के अंदर वो हमेशा से जो है मात खा जाते हैं और वो इस वाले पोस्ट को बेटर बनाना चाहते हैं अपने अगले कॉम्पिटिशन के अंदर।
And I have to say guys कि निक वॉकर का जो एकदम जो फ्रेम आता है ना, खासकर इनका मिड सेक्शन एक बहुत ही चौड़ा है और इनके आर्म्स भी बहुत ही बड़े हैं, जिस कारण से इनके जो लैट्स हैं आप लोग नोटिस कर सकते हो कि ज़्यादा नज़र नहीं आते, एकदम ढक से जाते हैं। इनके आर्म्स के पीछे जो है वो ढक जाते हैं इनके लैट्स। और फिलीत के साथ भी ऐसा होता था, फिलीत के आर्म्स भी बहुत ही बड़े थे और वो ऊपर से काफ़ी नैरो बॉडी बिल्डर थे, जिस कारण से उनके लैट्स वो ठीक से दिखा नहीं पाते थे, बट उनके काफ़ी इंप्रेसिव उनके लैट्स थे। वैसे उनके फिलीत का जो बैक लैट स्प्रेड था बहुत ही इंप्रेसिव पोज उनका माना जाता था, लेकिन फ्रंट वाली साइड से उनका नहीं माना जाता था बिकॉज ढक जाती थी वो वाली चीज़। और वही चीज़ निक वॉकर के साथ भी है। निक वॉकर दोस्तों हालांकि चौड़े तो हैं लेकिन उनके आर्म्स बहुत ज़्यादा ओवर पावर कर देते हैं, खासकर उनकी जो वेस्ट है वो इतनी ज़्यादा एस्थेटिक नहीं लगती है, बहुत चौड़ी है उनके फ्रेम के हिसाब से। और यही चीज़ है दोस्तों निक वॉकर की, आप लोग ऑफ सीजन की कंडीशन भी देख सकते हो। देखते हैं भाई क्या गोल खिलाते हैं अपने इस ऑफ सीजन के अंदर, और उम्मीद करता हूँ कि इंजरी फ्री रहेंगे अपनी प्रेप में, जिस कारण की वजह से इस साल ये नहीं कम्पीट कर पाए थे, लास्ट ईयर ये नहीं कम्पीट कर पाए थे ओलंपिया में। इस साल उम्मीद करता हूँ कि निक वॉकर हम लोग को ये नजर आएंगे स्टेज पर और इंजरी फ्री रहेंगे। बाकी दोस्तों ये थी कुछ अपडेट निक वॉकर की तरफ से, और उसके साथ दोस्तों हम लोग इस अपडेट वीडियो को ख़त्म करते हैं। और आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। और arnold classic दोस्तों हमारा अगला मेजर शो होने वाला है, तो उसकी अपडेट्स के लिए तो आप लोग भाई बने रहिए। जो भी अपडेट वीडियो आती है उसके अंदर arnold classic की तो अपडेट्स आती ही रहेंगी। बाकी दोस्तों आप लोग इंडियन बॉडी बिल्डिंग को भी जो है अगर आप लोग नहीं फॉलो करते हो तो ज़रूर करो भाई, इंडियन बॉडी बिल्डर्स को आप लोग सपोर्ट करो। और बस दोस्तों इस चैनल पे अपनी छोटी सी कम्युनिटी है बॉडी बिल्डिंग की, जिसके अंदर मैं बात करता हूँ बॉडी बिल्डिंग के बारे में, अपडेट्स देता हूँ आप लोगों को, जिसको आप लोगों ने और बड़ा बना दिया। तो मैं आप लोगों को हमेशा के लिए भाई मैं थैंकफुल ही रहता हूँ आप लोगों के लिए गाइस। और इस वीडियो को हम लोग ख़त्म करते हैं। मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.